है। गूगल ने कहा है कि रेगुलेटर्स के साथ मिलकर ही काम कर किया जाएगा। टॉप टेन साप्ताहिक करंट अफेयर्स घटनाक्रम चौदह फरवरी दो हज़ार उन्नीस फरवरी दो हज़ार बाईस का। सबसे पहला हमारा है, रतन टाटा को मिला असम का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार, जाने विस्तार से। रतन टाटा मुंबई में आयोजित एक कार्यक्रम के दौरान सम्मानित किया गया। बता दें कि असम सरकार ने सर्वोच्च सम्मान में विभिन्न क्षेत्रों में 19 लोगों को चयन किया गया था। वह पुरस्कार रतन टाटा को 24 जनवरी को गुवाहाटी में एक कार्यक्रम के दौरान दिया जाना था। लेकिन अस, असम वैभव पुरस्कार असम राज्य सरकार का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार है और आधिकारिक तौर पर असम के मुख्यमंत्री हेमंत बिस्वा शर्मा द्वारा घोषित किया गया था और असम वैभव पुरस्कार में पाँच लाख रुपए का नगद पुरस्कार दिया जाता है।
What is Lassa fever? Lassa fever, Lassa बुखार क्या है, इसके बारे में हमने पूर्व में एक वीडियो आपके साथ शेयर भी किया था। ये सबसे बड़ी सबसे बड़ी चिंता की बात है कि यह कोई मालूमी या वाई मामूली वायरस या फिर बुखार नहीं है, बल्कि यह एक चूहों से फैलने वाला बुखार है। यह बुखार बिना लक्षणों के इंसान में गंभीरता से बीमारी करने का क्षमता रखता है, बीमार करने की क्षमता रखता है। लासा बुखार जो है मुख्य रूप से पश्चिमी अफ्रीकी देशों में यात्रा से जुड़ा हुआ है। लासा बुखार जो है संक्रमित चूहों के मलमूत्र के माध्यम से फैलता है। यदि कोई व्यक्ति चूहे के मलमूत्र के संपर्क में आता है तो संभवतः वह संभवतः वो इस इसकी चपेट में आ सकता है। इस तरह उस संक्रमित व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में भी आसानी से फैलने फै, संक्रमित हो हुआ जा सकता है। जाने आईपीएस कला कला रामचंद्रन, जो कि बनी गुरुग्राम की पहली महिला पुलिस कमिश्नर। आईपीएस ऑफिसर जो है कला रामचंद्रन के के राव का स्थान लिया है, जिन्होंने गुरुग्राम के पास बो बोडसी बोडसी में पुलिस प्रशिक्षण तथा अनुसंधान केंद्र में स्थानांतरित किया गया है। इस दौरान उन्हें उन्हों उन्होंने बताया कि साइबर सिक्योरिटी के लोगों के ट्रैफिक की सुगमता और उनकी सुरक्षा उनका पहला लक्ष्य रहेगा। यहाँ पर ये बात कही गई है। गुरुग्राम में पुलिस कमिश्नर दो साल 2007 से बनी हुई थी। गुरुग्राम में सबसे पहले एसपी नियुक्त की गई थी। इसके बाद में सबसे पहले कमिश्नर बनने के बाद महेंद्र महेंद्र लाल गुरुग्राम ने पहले कमिश्नर बने थे। आपको बता दें कि इस दौरान आठ पुलिस कमिश्नर बने हैं, वह सभी पुरुष थे। ऐसा पहली बार हुआ है कि कोई महिला पुलिस आयुक्त बनी है यहाँ पर। ये खबर थी जो हमने आपके साथ पूर्व में भी डिस्कस की थी इस सप्ताह में। बप्पी लहड़ी जो पास अवे, बप्पी लहरी जो है गायक थे, उनका यहाँ पर निधन हो गया है। बता दें कि उन्हें मुंबई के अस्पताल में आखिरी सांस ली थी। बप्पी लहरी जो है जुहू के क्रिस, क्रिटि, क्रिटिकल केयर हॉस्पिटल में निधन हो गया है। बप्पी लहरी जो थे उनका जन्म का साल जो है उन्नीस सौ बावन का है और पश्चिम बंगाल के रहने वाले थे कलकत्ता में और यहाँ पर शास्त्रीय संगीत से उनका एक समर्पित पारस्परिक सम, परंपरागत यहाँ पर उनका परिवार था और Bappi Lahiri the Bappi Lahiri rock star के नाम से जाने जाते थे। बप्पी लहरी द सोना द सोना पहनने और उनके चश्मा लगाकर पहनने पहने रहने हेतु जाने जाते थे। उनका असली नाम जो था अलोकेश लाहिड़ी था और उन्हें तीन साल की उम्र में तबला बजाने का प्रारंभ कर दिया था, शुरू कर दिया था। गवर्नमेंट ने यहाँ पर government ban 54 Chinese app, केंद्र सरकार का यहाँ पर बड़ा फैसला, चीन के चौपन चौपन यहाँ पर एप्लीकेशन को प्रतिबंध किया गया है। सरकार, जो केंद्र सरकार ने कहा है कि इन ऐप से भारत की सुरक्षा, संप्रभुता, अखंडता को खतरा है, हाल इसीलिए इन्होंने इस पर प्रतिबंध लगा दिया है। इलेक्ट्रॉनिक्स एंड IT minister जो हैं उन्होंने कहा है कि ऐप, ऐसे ऐप जो है चाइना जैसे विदेश, विदेशियों में भारतीयों के सं, संवेदनशील डाटा को सर्वर पर ट्रैक ट्रांसफ़र कर रहा है। मतलब ऐसे कुछ एप्लीकेशंस हैं जो आपके डाटा को ट्रांसफ़र कर रहे हैं। पहले, पहले वर्ष 2020 के अंदर सुरक्षा को, सुरक्षा को खतरा मानते हुए भारत ने कुल 270 एप्लीकेशनों पर यहाँ पर बैन लगाया था, प्रतिबंध किया था। और इसके बाद 2022 के अंदर यह पहली बार है कि भारत सरकार ने यहाँ पर, भारत सरकार के द्वारा यहाँ पर एप्लीकेशन को बैन किया गया है। IT rule act धारा दो सौ उनसत्तर ए के तहत यहाँ पर इन पर प्रतिबंध लगाया गया है। इसरो ने सफलतापूर्वक लॉन्च किया P S L V C twenty fifty two. जानते हैं इसके बारे में। तो ये जो है आंध्र प्रदेश के हरिकोटा जो सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र है, जहाँ से हमारे सारे सैटेलाइट लॉन्च किए जाते हैं, वहाँ से P S L V C fifty two के द्वारा यहाँ पर इस साल का 2022 का पहला प्रक्षेपण, प्रक्षेपण अभियान है। इसको आप, आपको बता दें कि इस मिशन के साथ में दो अन्य छोटे सैटेलाइट भी अंतरिक्ष में भेजे गए हैं। पी एस एल वी अपने साथ दो छोटे सैटेलाइट उपग्रहों को लेकर गया है। कोलोराडो, कोलोराडो विश्वविद्यालय बोल-, बोल्डर की वायुमंडलीय एवं अंतरिक्ष भौतिक प्रयोगशाला में यहाँ पर सहयोग से यहाँ पर तैयार किया गया है। भारतीय अंतरिक्ष विज्ञान और औद्योगिक प्राधिकरण संस्थान, यहाँ पर अंतरिक्ष औद्योगिक संस्थान है, उसने यहाँ पर उपग्रह इन पायोसेट वन को शामिल किया है। भारत नौसेना ने ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल का यहाँ पर सफल परीक्षण किया है। तो 21 फरवरी 2022 को यहाँ 21 फरवरी 2022 को विशाखापट्टनम में नौसेना द्वारा आयोजित किए जाने वाली रा, राष्ट्रपति की फ्लैश रिव्यू में भारत का स्वतंत्रता के 75 वर्षों के उपलक्ष्य में यहाँ पर कार्यक्रम आयोजित किया गया। इसके बाद में द्वि द्वितीय वर्षीय बहुपक्षीय नौसेना अभ्यास मीन मिलन होगा। यहाँ पर यह मिल, यह मिसाइल चार चार सौ किलोमीटर तक लक्ष्य को भेज सकती है। इसे भारत तथा रूस के संयुक्त प्रयासों से निष्कासित किया गया है। इस मिसाइल इस मिसाइल को भारत और रूस के संयुक्त प्रयास से यहाँ पर विकसित किया गया है। डीआरडीओ डीआरडीओ जो है डेवलपमेंट करता है भारत के अंदर, ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल का विकसित किया है। तो डीआरडीओ यहाँ पर विकसित करने वाला है। केंद्र सरकार ने कर्मचारियों के वर्क फ्रॉम होम को किया बंद, बायोमेट्रिक सिस्टम होगा शुरू। ये भी खबर हमने आपको पूर्व में बताई थी कि यहाँ पर कर्मचारी या प्रशिक्षण विभाग जो है उसके द्वारा ज्ञाप ज्ञापन जारी किया गया कि केंद्र सरकार मंत्रालय द्वारा विभिन्न विभागों के अंदर हर एक कर्मचारी को कार्यालय में उपस्थिति के लिए बायोमेट्रिक प्रणाली को फिर से शुरू कर दिया गया है। सभी अधिकारियों को और कर्मचारियों को बार बार हाथ धोकर सैनिटाइज, फेस मास्क पहनकर, फेस कवर पहन, पहनना तथा हर समय सोशल डिस्टेंसिंग की पालना करने के साथ कोविड नाइन्टीन के उपयुक्त व्यवहार का कड़ाई से पालन करना सुनिश्चित किया गया है। ये खबर थी। धरती पर दो प्रतिशत और बड़ा तापमान तो बेघर हो जाएँगे इतने लोग। यूएनईएपी की रिपोर्ट हमने बताई थी आपको लास्ट में। इसमें अंदर क्या बोला, इस रिपोर्ट के तहत ग्लोबल वार्मिंग में 1.1.5 डिग्री सेल्सियस से 2 डिग्री सेल्सियस का तापमान बढ़ने के परिणामों को विक्षेप विश्लेषण किया गया है और वैश्विक तापमान में वृद्धि से तूफान, बाढ़, जंगल में आग लगना, सूखा, लू खतरे की आशंका बढ़ाई जा, बताई जा रही है। और विश्व मौसम विभाग, मौसम विज्ञान संगठन डब्ल्यू एम ओ की रिपोर्ट के मुताबिक यहाँ पर विश्व के छह सबसे छह सबसे गर्म साल में 2015 के बाद दर्ज किया जा रहा है कि 2016, 2019, 2020 सबसे गर्म साल हैं। भारत में भी यह इसका प्रभाव देखने को पड़ रहा है।
2008 Ahmedabad serial bomb blast, Ahmedabad serial blast case में बड़ा फैसला आया है। 38 दोषियों को फांसी और 11 को उम्र कैद का निर्णायक फैसला दिया गया है। विशेष न्यायाधीश ए आर पटेल की अदालत ने उनपचास अभियुक्तों में से 38 लोगों को फांसी की सजा सुना दी गई। ये फैसला एक रिकॉर्ड है। अभी तक एक साथ इतने सारे लोगों को फांसी सजा कभी नहीं सुनाई गई थी। गौरतलब है कि अहमदाबाद विस्फोट मामले में सत्र न्यायालय के न्यायाधीश ने ए आर पटेल ने 8 फरवरी को फैसला सुनाते हुए कहा है कि उनपचास आरोपियों को दोषी करार दिया गया था। कोर्ट ने सतहत्तर में से 28 आरोपियों को बरी कर दिया। अहमदाबाद में साल 2008 में सीरियल बम ब्लास्ट हुआ था। Thank you so much for the watching. Have a great day. जय हिंद, जय भारत।